Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो Engineering यानी कि जो pharmaceutical engineering है 3rd semester में वो हमारी चल रही थी। और इसमें देखिए हमारी थर्ड यूनिट चल रही है और लास्ट वीडियो जो थी उसमें हमने drying के अंदर ये जो फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर है और स्प्रे ड्रायर है वो हमने उसको कवर किया था। आज हम vacuum dryer and freeze dryer को कवर करके इस drying जो पोर्शन है इसको कवर कर देंगे पूरा, फिर हमारी मिक्सिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। एंड देखिए बाकी जो सारे नोट्स हैं आपको शुरू से लेकर आज तक आपको Pharmacy wala app पे मिलेंगे, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड पूरी जो प्लेलिस्ट का लिंक है सारे लेक्चर्स का वो भी डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा, आप एक तरफ से देखते आना। बात करते हैं क्वेश्चन किस तरीके से आता है, मैं थोड़ा आपको दिखा दूं, एक दो बार इनमें से कोई सा क्वेश्चन आया है। जैसे कि 2 मार्क्स में है, write the principle of vacuum dryer, जो भी हम कवर ही करने वाले हैं। एक बार यहाँ पे स्प्रे ड्रायर आया था, स्प्रे ड्रायर को तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था। एंड देखिए यहाँ पे पूरा 10 मार्क्स में आया हुआ है, discuss in detail the principle, construction, working and uses of freeze dryer, जिसको अभी हम कवर ही करने वाले हैं, है ना। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। एंड एक बार फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर आया था 7 मार्क्स में, जो भी हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। तो I hope आपको थोड़ा एज्यूम हो गया होगा मतलब कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं vaccum dryer के बारे में। तो ये तो आप समझ ही लो कि एक इक्विपमेंट है जो कि ड्राई करने के काम आएगा। इसमें पहले देखिए मतलब समझिए वैक्यूम का मतलब क्या है। देखिए वैक्यूम आप बोल सकते हैं कोई एक ऐसा एरिया, कोई एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे प्रेशर बिल्कुल जीरो हो, वहाँ पे एयर भी बिल्कुल नहीं हो, मतलब कुछ भी ना हो, मतलब कोई भी मैटर वहाँ प्रेजेंट ना हो। सिंपल बोले वैक्यूम का मतलब है जीरो प्रेशर, ठीक है। मैं जब भी बोलूंगा वैक्यूम आप समझ जाओ कि वहां पे प्रेशर बिल्कुल जीरो है। और एक और कॉन्सेप्ट समझो, इसमें वैक्यूम का ही यूज करके हम क्या करेंगे, drying करेंगे। अब वैक्यूम से कैसे ड्राई कर सकते हैं, देखिए एक चीज आप समझनी होगी कि देखिए pressure is directly proportional to temperature, ये आपने पढ़ा होगा फिजिकल फार्मास्यूटिक्स में। अगर हम प्रेशर बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा, अगर प्रेशर घटाएंगे तो टेम्परेचर भी घटेगा। यानी कि अगर हम वैक्यूम लगा देंगे ना तो हम टेम्परेचर को घटा सकते हैं, ये आप समझो, है ना। तो प्रिंसिपल क्या हुआ, देखिए सबसे पहले लिखना है कि vacuum dryer is based on the principle of application of vacuum. जो vacuum dryer होता है वो वही है, इसमें हम वैक्यूम का यूज करके drying करते हैं, वैक्यूम को एज ए अप्लाई करके बोले तो एप्लीकेशन उसका हम यूज करके यहाँ पे यूज करते हैं, यहाँ पे <clears throat> उसको यहाँ पे यूज करते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं प्रिंसिपल की, तो देखिए वही है कि देखिए vacuum dryer is based on the principle of application of vacuum, यानी कि इसमें हम वैक्यूम को ही अप्लाई करके अपने drying करते हैं, तो ये उसी पे बेस्ड होता है। वैक्यूम का मतलब मैंने लिख दिया कि देखिए वैक्यूम बोले तो absence of all matter, even air, air भी वहाँ पे नहीं प्रेजेंट होती, दैट्स वाई वहाँ पे जो प्रेशर होता है वो जीरो हो जाता है, यानी कि जीरो प्रेशर है उसी को हम बोलते हैं वैक्यूम।
ठीक है। So in vacuum dryer by decreasing pressure we can easily evaporate water molecule at low temperature. जैसे कि मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट बोला, ये आप बिल्कुल चीज़ रट लो कि अगर प्रेशर बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा और प्रेशर कम होगा तो टेम्परेचर भी कम होगा। सपोज अगर हमने प्रेशर को कम कर दिया तो टेम्परेचर भी तो कम हो जाएगा, है ना। एंड सपोज करिए कि जैसे वाटर है, वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर वहीं पे हम वैक्यूम अप्लाई कर दें, प्रेशर कम कर दें, तो वो जो है 20 से 25 डिग्री सेल्सियस पे ही वो बॉइल करने लग जाएगा। ये फ़ायदा होगा। बोले तो हम कम ही हीट देंगे फिर भी वो इवेपोरेट हो जाएगा वाटर कंटेंट। एक चीज़ का आपको फ़ायदा नज़र आया कि कुछ ऐसे सामान, कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो कि हीट सेंसिटिव हों, वो ज़्यादा हीट पे ख़राब हो जाते हों, उनको भी हम ड्राई कर सकते हैं इस मेथड से। तो यह है Vaccum Dryer का प्रिंसिपल, समझ आ गया। और बात करते हैं इसकी construction के बारे में कि ये किसका बना होता है और इसमें क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। तो देखिए जो आपको डायग्राम में नजर आएगा ना, वही चीज़ें आपने सिंपली बतानी है। तो ये जो आपको ये नज़र आ रहा है, ये इस तरीके से ये एक जैकेट होता है, बोले तो पाइप आप बोल सकते हैं, जो कि स्टेनलेस स्टील का बना होता है। ये रेड रेड जो नज़र आ रहा है ना, इसका मतलब है कि ये गर्म है, बोले तो यहीं पे चीज़ ये गर्म होगी, ठीक है। यहाँ से पाइप के थ्रू एक कंडेंसर कनेक्ट होता है, बोले तो जो भी वेपर्स बनेंगी वो वेपर यहाँ पे कंडेंस होकर दोबारा से लिक्विड में या जो भी उसके कंडेंसेट होगा उसमें ही कन्वर्ट हो जाएगी। और यहाँ पे है इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि है वैक्यूम पंप, जो यहाँ पे लगा होगा, बोले तो देखिए चारों तरफ से ये क्या है, क्लोज्ड है, बिल्कुल सील्ड है। तो यहाँ पे हम वैक्यूम लगाएंगे और चारों तरफ से बंद है और इसका जो प्रेशर है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से सिस्टम है। तो लिखना कैसे है कि देखिए Vaccum Dryer जो होता है वो स्टेनलेस स्टील का या बोले तो कास्ट आयरन का बना होता है। अगर किसी हल्की फुल्की चीज़ का आप बनाओगे तो वैक्यूम वो सहन नहीं कर पाएगा और फट भी सकता है, ठीक है। Second point, it is divided into hollow trays in which heat is provided by conduction method. एक चीज़ है, कंडक्शन मेथड की मदद से यहाँ पे हीट प्रोवाइड की जाती है। देखिए ये जो है छोटी-छोटी ट्रेज में हमने डिवाइड कर रखा है, ये आप ट्रेज समझो। देखिए ये सिस्टमेटिकली डायग्राम ही दिखाना पड़ रहा है आपको, मैं थ्री डी में तो नहीं बना सकता। ये ट्रे है, ठीक है, जिसको आप खोल सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, और यहाँ पे जो मटेरियल है मैंने रख के दिखा रखा है। तो यहाँ से हम हॉट एयर पार कराते हैं, तो जब हम हॉट एयर इसके थ्रू पार कराएंगे तो ये जो स्टेनलेस स्टील का है तो ये गर्म हो जाएगा। जब गर्म हो जाएगा तो यहाँ की ये जो चीज़ें हैं, ये हमारी जो ट्रेस हैं ये भी गर्म हो जाएंगी, और इसके ऊपर जब हम कंटेंट रखेंगे, मटेरियल रखेंगे, तो वो भी गर्म होने लग जाएगा। बोले तो कंडक्शन मेथड की मदद से यहाँ पे हीट को हम ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है। This oven is connected to the vacuum pump, यही जो पूरा ओवन है हमारा वैक्यूम पंप से कनेक्ट होता है, सिंपल सी बात लिखी हुई है। And here condenser also connected which convert vapours into liquid. And बोला था ना मैंने कि यहाँ पे कंडेंसर होता है, जैसे ही हम मटेरियल में जो भी वेपर्स बनेंगे मटेरियल से बाहर निकलेंगे, वो वेपर यहाँ से आके ही तुरंत यहाँ लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगी, कंडेंस हो जाएंगी। तो ये है इसकी construction. बात करते हैं working, ऑलमोस्ट आपको समझ ही आ गया होगा working. तो देखिए पहला पॉइंट है कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो फीड मटेरियल जो है वो हम अलमारी में, सेल्फ्स का मतलब है अलमारी या बोले तो ट्रेस में हम यहाँ पे रखेंगे। जैसे कि ये मैंने दिखा रखा है, ये आपका एक, आप ट्रे समझ लीजिए, कोई कंटेनर समझ लीजिए, उसको पहले जो भी फीडिंग मटेरियल जो भी आपने वहाँ से ड्राई करना है उसको उठाएंगे और यहाँ से हम खोलेंगे, इसको ट्रे को निकालेंगे और उसको अपने अंदर रख देंगे।
ठीक है। सेकंड है कि after that pressure is decrease by vacuum pump. यहाँ से देखिए चारों तरफ से क्लोज तो है ही, यहाँ से हम वैक्यूम पंप को स्टार्ट करेंगे और इसका जो भी प्रोसर है, प्रेशर है सारा उसको गायब कर देंगे, तो जीरो प्रेशर यहाँ पे हम क्रिएट कर देंगे। एंड लास्ट में नेक्स्ट स्टेप है वो हमारी स्टीम, ये जो हॉट एयर है हम पास कराएंगे किसके थ्रू, ये जो पाइपलाइन है यहाँ से हम हॉट एयर पार कराएंगे। जैसे ही हॉट एयर आएगी, अब देखिए हमने यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट कर रखा है, मैंने वैक्यूम का कॉन्सेप्ट आपको पहले ही बोला कि देखिए प्रेशर कम है तो यहाँ का जो मटेरियल है बोले तो यहाँ पे जो भी वाटर कंटेंट होगा इस मटेरियल में वो कम टेम्परेचर इवन की 20 से 25 डिग्री सेल्सियस पे वो इवेपोरेट होने लग जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही कंडक्शन की मदद से यहाँ पे ये गर्माहट यहाँ तक पहुँचेगी, हीट पहुँचेगी, यहाँ से वेपर्स बनने लग जाएंगे। यही जो वेपर्स हैं निकल करके ये कंडेंसर लगा हुआ है, यहाँ कंडेंस होके इकट्ठी हो जाएंगे। लास्ट में वही लिख रखा है कि at last water is evaporated at very low temperature, 25 से 30 पे ही वो इवेपोरेट हो जाता है because of vacuum, due to vacuum. ठीक है, तो आपको समझ आ गया होगा। बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन। तो देखिए पहला पॉइंट है to dry heat sensitive material and hygroscopic material. ये तो मैंने पहले ही बोला था कि किसको फायदा होगा, हम ऐसे प्रोडक्ट को भी यहाँ पे, अ, ड्राई कर सकते हैं जो कि हीट सेंसिटिव हो, जो हीट में खराब हो जाते हैं। दूसरा आल्सो हेल्पफुल इन सेपरेशन, ये सेपरेशन में भी मदद करता है क्योंकि देखिए यहाँ पे कंडेंसर लगा हुआ है ना, सपोज यहाँ पे हमारा वोलेटाइल लिक्विड है, हमने उसको गर्म किया, वो तुरंत एवेपोरेट होगा और कंडेंस हो जाएगा, बोले तो सेपरेशन भी यहाँ पे होता है। तीसरा पॉइंट है in drying of vaccine, injection, proteins, antibiotic, ये जो सारी चीज़ें जो हीट सेंसिटिव है उनको हम यहाँ इजीली ड्राई कर पाते हैं। एडवांटेज बोले तो merits की बात करें, ये इजी टू यूज़ होता है, आप इजीली इसको चला सकते हैं। एंड सेकंड पॉइंट है easy for batch process of different compound, आप बैच में बोले तो इसको आप लैब वगैरह में भी रख सकते हैं और इजीली इसको चला सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे बेनिफिशियल फॉर थर्मोसेंसिटिव मटेरियल, वही थर्मोसेंसिटिव जो हीट से ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं उनके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ये इसका एडवांटेज आप लिख सकते हैं। डिसएडवांटेज की बात करें तो टाइम टेकिंग, देखिए नॉट ए कंटिन्यूअस प्रोसेस। आपने एक चीज़ देखी, यहाँ पे हम अलमारी में बार बार जिस भी मटेरियल को हमने ड्राई करना है उसको निकालेंगे, बढ़ाएंगे, रखेंगे, तो उसमें कोई कंटिन्यूअस प्रोसेस नहीं है। बोले तो जैसे हमने लास्ट में देखा था कि अपने आप ही काम होता रहे, इसमें ऐसा कुछ नहीं होगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट है लो हीट ट्रांसफ़र कैपेसिटी, यहाँ पे थोड़ी हीट भी थोड़ी कम ट्रांसफ़र होती है कंडक्शन की मदद से, एंड ये थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है। और लिमिटेड कैपेसिटी, आखिर कितना सामान आप इसमें एक साथ कर सकते हो गर्म या बोले तो ड्राई, तो ये थोड़ा लिमिटेड होता है। तो ये है आपका Vaccum Dryer. फ़ायदा इसका यही है कि आप हीट सेंसिटिव मटेरियल को भी इजीली यहाँ पे ड्राई कर सकते हैं। बात करते हैं लास्ट जो है आपका वो है Freeze Dryer. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखिए Freeze Dryer का मतलब, जैसे कि फ्रीज का मतलब होता है जमाना या बोले तो, अ, मतलब सॉलिडिफाई करना, है ना। जैसे कि अभी तक जो अभी हमने सारे कॉन्सेप्ट देखे थे, ड्रायर देखे थे, एग्जांपल इसकी, अम, ट्रे ड्रायर है, ड्रम ड्रायर है, स्प्रे ड्रायर है, फ्लूइडाइज बेड ड्रायर है, Vaccum Dryer, सभी में हमने क्या करा, जो भी वाटर कंटेंट है, कंटेंट है ना, उसको हमने गर्म करके एवेपोरेट करके बाहर निकाला था। लेकिन यहाँ पे जस्ट उल्टा होगा काम कि जो भी सारा मटेरियल है जिसको भी हमने ड्राई करना है ना, पहले बिल्कुल उसको फ्रीज कर दो, फ्रोजन कंडीशन बोले तो माइनस सिक्सटी से माइनस फिफ्टी से माइनस में है ये सारी चीज़, माइनस फिफ्टी से माइनस सिक्सटी टेम्परेचर पे उसको पहुंचा दो, बोले तो बिल्कुल जमा दो। ये इसकी फर्स्ट स्टेप होगी। और उसके बाद सेकंड स्टेप है कि सब्लिमेशन इसमें हम कराएंगे। तो उससे पहले देखिए मैं थोड़ा बता दूं कि इसको हम lyophilization प्रोसेस भी बोलते हैं। इसको आप डिटेल में पढ़ोगे फिफ्थ सेमेस्टर में, वहाँ पे आप जब बनाओगे ना, अ, मतलब कि इंजेक्शन वगैरह कैसे बनाते हैं, तो वो lyophilization प्रोसेस से ही बनाए जाते हैं। आपने देखा ना होगा कुछ इंजेक्शन सूखे इंजेक्शन आते हैं जिनको घोल करके जब बनाते हैं सॉल्यूशन, जैसे कि मोनोसेफ बेस्ट एग्जांपल है। तो जो सूखा वहाँ पे क्या जाता है इंजेक्शन, वो lyophilization प्रोसेस बोले तो Freeze drying के थ्रू ही किया जाता है, ठीक है। तो इसको अभी हम आगे फिफ्थ सेम में भी देखेंगे, बाकी सारे कुछ यहाँ से आपको क्लियर ही हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए वही बात मैंने लिख रखी है कि इस प्रोसेस में जो drying होती है वो फ्रीजिंग के द्वारा होती है। हम जो भी मटेरियल है, वाटर कंटेंट है, उसको फ्रीज कर देते हैं, आइस में कन्वर्ट कर देते हैं। बात करते हैं प्रिंसिपल जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए it is based on the principle of sublimation. Sublimation आप जानते होंगे अगर आपने फिजिकल फार्मास्यूटिक्स पढ़ी हो। सब्लिमेशन का मतलब होता है जैसे कि हमारी तीन स्टेट होती है ना मैटर की, सॉलिड होता है, एक हमारा लिक्विड होता है और एक हमारा गैस, ठीक है। तो सब्लिमेशन हम उस प्रोसेस को बोलते हैं जिसमें हमारा जो सॉलिड है वो डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होता है without passing into liquid state. यानी कि देखिए सॉलिड को डायरेक्टली आप गर्म करो वो तुरंत ही गैस में कन्वर्ट हो जाए, तो उस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन बोलेंगे। बेस्ट एग्जांपल जो आप जानते ही होंगे, हर कोई एग्जांपल देता है, जो कपूर जो होता है, ठीक है, कपूर जो होता है आपने घर में भी जलाया हो, जो गोली सी जो आती है उसको जब आप जलाते हैं वो एक्चुअली में क्या है, सॉलिड है। और हम, अ, मतलब कि चाहते हैं एक्चुअली में कि वो जब सॉलिड है तो वो थोड़ा मेल्ट होकर लिक्विड में कन्वर्ट होगा, लेकिन वो लिक्विड में कन्वर्ट होता ही नहीं है। वो जैसे ही गर्म होता है वो डायरेक्टली वेपर्स में, मतलब बोले तो गैस में वो कन्वर्ट हो जाता है। तो वो प्रोसेस है सब्लिमेशन। तो यहाँ पर सब्लिमेशन का ही यूज़ करके हम क्या करेंगे, drying करेंगे, ठीक है। तो वही लिख रखा है कि a process by which solid directly converted into vapours without passing into liquid state. Liquid state में पास हुए बिना वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो कैसे ये होता है, देखिए दो लाइन में ही आपको सारा पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। देखिए the material to be dried first frozen at minus sixty degree temperature. जिस भी मटेरियल को आपने ड्राई करना है उसको सबसे पहले माइनस सिक्सटी टेम्परेचर पे आप बिल्कुल अ, क्या कर दो, फ्रीज कर दो, फ्रोजन में, अ, फ्रोजन कर दो, ठीक है। Then suddenly converted frozen ice into vapour by sublimation, और एक साथ टेम्परेचर बढ़ा दो। सडनली जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वो क्या होगा, जो आपका फ्रीज जो आइस है वो सडनली वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगी, बोले तो वाटर कंटेंट एक साथ उड़ जाएगा। तो ये मेथड है आपका, या बोले तो प्रिंसिपल है किसका, Freeze ड्राई का। बात करते हैं construction, अभी आपकी working भी समझ आएगी तो और अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो ब-, construction में देखिए इसमें क्या होता है, जो आपको चीज़ें यहाँ पे नजर आएंगी वही यहाँ पे मैंने लिख रखा है। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। एक होता है drying चैम्बर, इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक होता है drying चैम्बर, यहाँ पे हम ड्राई करेंगे, एक्चुअल में हीट जहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। एक कंडेंसर जहाँ पे हम ठंडा करेंगे, बोले तो जहाँ पे रेफ्रिजरेटर भी लगा होगा। तो दो पार्ट होते हैं इसके। तो वही यहाँ पे ड्राई चैम्बर है और जिसके अंदर हीटिंग कोइल्स होते हैं जो गर्म करते हैं। कंडेंसर होता है रेफ्रिजरेटर के साथ में, और एक वैक्यूम पंप होता है। वैक्यूम का यहाँ भी यूज़ करते हैं। वैक्यूम का मतलब दोबारा बताने की ज़रूरत है ही नहीं मुझे, है ना। तो यहाँ पे देखिए देखते हैं, ये सिस्टम है आपका, आप बोले आप, आप इसको फ्रीज मान सकते हैं, बोले तो कंडेंसर जो है आप इसको फ्रीज मान सकते हैं। बिल्कुल जहाँ पे चीज़ हम ठंडी करेंगे सबसे पहले माइनस सिक्सटी तक हम उसको पहुँचाएंगे, ठीक है। अब उसी जो ठंडी हुई चीज़ है ना उसको हम यहाँ ले जाएंगे किसमें, drying चैम्बर में। ये जो है ना आप, अ, जो रेड रेड में नज़र आ रहा है, आप इसको समझो ये गर्म चीज़ है जहाँ से हीट आ रही है, और ये जो रखा है ये बोतल, ये वही है फ्रोजन सब्सटेंस यानी कि आइस, बिल्कुल जमी हुई चीज़ है जिसको अब सडनली हम गर्म करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये हम हीट प्रोवाइड करेंगे यहाँ से, ठीक है। ये अलमारी में वही हमारा फ्रोजन सब्सटेंस रखा हुआ है। तो इस तरीके से इसकी construction है। यहाँ से इसका डोर होता है, यहाँ से आप खोलते हैं और ये हीट यहाँ से प्रोवाइड की जाती है। वैक्यूम पंप है, वैक्यूम भी हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, अभी हम प्रोसेसिंग में देखेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं working. तो पहला पॉइंट है देखिए प्रिपरेशन एंड प्री ट्रीटमेंट। इसके चार पांच पॉइंट है इसमें। प्रिपरेशन कहने का मतलब है कि जिसको भी आपने पहले ड्राई करना है ना उसको आप तैयार कर लो अपने मटेरियल को और उसको, अ, सही तरह मतलब, अ, पास में ला के रख लो, ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है फ्रीजिंग। बोले तो ये जो आपका रेफ्रिजरेटर का सिस्टम है अलग पार्ट जो है उसमें आप माइनस फिफ्टी या माइनस सिक्सटी तक पहले उसको जमा लो। ये तो पहले स्टेप है, हम बार बार पढ़ रहे हैं। और नेक्स्ट स्टेप देखिए वो है प्राइमरी drying, यानी कि यहीं पे होगा सब्लिमेशन। देखिए लिखा है कि after that under vacuum by decreasing pressure solid ice sublimates directly into vapours at 25 to 30 degree temperature. देखिए पहले अब यहाँ से कॉन्सेप्ट समझिए कि यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेटर का सिस्टम है, यहाँ पे हमने अपने सामान को ठंडा कर लिया, माइनस सिक्सटी पे पहुंचा दिया। अब उसी को उठा के आपने कहाँ रख दिया, drying चैम्बर में आप यहाँ पे ले गए, ठीक है। अब drying चैम्बर को स्टार्ट करने से पहले आपने क्या काम करना होगा, यहाँ से वैक्यूम पंप स्टार्ट करना होगा। वैक्यूम पंप जैसे ही स्टार्ट होगा बोले तो इसका जो प्रेशर है, इसके अंदर का प्रेशर बिल्कुल खत्म, pressure is equal to zero है ना। जैसे ही प्रेशर कम होगा तो टेम्परेचर बोले तो जो यहाँ पे जो भी हमारी आइस है वो कम टेम्परेचर पे ही वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगी। हम कॉन्सेप्ट अपने लास्ट में ही देखा था vaccumdryer में। तो यहाँ से हम हीट प्रोवाइड करेंगे, जैसे ही हीट यहाँ पे कांटेक्ट में आएगी तो जो हमारा जमा हुआ जो भी मटेरियल है, फीडिंग मटेरियल जो हमने यहाँ पे बनाया था उसमें कुछ वाटर कंटेंट होगा जो कि हमने रिमूव भी करना है। जो जमी हुई बर्फ़ है वो सडनली एक साथ किसमें वेपर्स में कन्वर्ट होगी कम ही टेम्परेचर में, because हम यहाँ पे वैक्यूम का भी यूज़ कर रहे हैं।
क्लियर हुआ? ठीक है, ये आपका होगी प्राइमरी drying, बोले तो सब्लिमेशन। अब इसके बाद मोस्टली 98 टू 99% जो वाटर है आपका रिमूव हो जाता है, इतना वाटर यहाँ से रिमूव हो जाता है। उसके बाद भी अगर थोड़ी बहुत भी नमी बचती है तो उसके लिए हम करते हैं सेकेंडरी drying, यानी कि आप क्या करेंगे, अब टेम्परेचर को हम थोड़ा और इंक्रीज करेंगे। After that for further drying temperature is increase up to 50 to 60 degree Celsius. यहाँ पे हम टेम्परेचर को और इंक्रीज करते हैं बाद में कि अगर थोड़ी बहुत नमी भी रह गई है तो वो भी यहाँ से गायब हो जाए। तो ये आपकी सेकेंडरी drying है। लास्ट में जो भी हमारा सब्सटेंस को हम पैक कर देंगे, बिकॉज ये जो ज़्यादातर है वो इंजेक्शन को ड्राई करने के काम आता है। तो स्टेप आपको समझ आ गई। पहला है preparation and pre treatment, second है फ्रीजिंग, उसको हम फ्रीज करेंगे, फिर सब्लिमेट करेंगे एंड लास्ट में हल्की फुल्की जो बची होगी नमी उसको और ड्राई करके पैक कर देंगे। तो ये है इसकी working. ठीक है, बात करते हैं एप्लीकेशन। जो सबसे इंपॉर्टेंट वो यही है कि इंजेक्शंस को बनाने में, जो सूखे इंजेक्शन बनते हैं उनको बनाने में, वैक्सीन्स को बनाने में, और जो ब्लड प्लाज्मा जो होता है उसको ड्राई करने में, जो ब्लड प्लाज्मा आपने देखो ना भरे रखे होते हैं, उनको हम सुखा करके रखे रखते हैं, तो उनको भी ड्राई करने में। एंड कई बार जो बैक्टीरियल कल्चर होते हैं, वायरल कल्चर्स होते हैं, ह्यूमन टिश्यूज़ होते हैं, एंटीबायोटिक्स होते हैं, उनको भी हम ड्राई करके रखते हैं, मतलब उनके drying में भी हम इसका यूज़ करते हैं। लास्ट में एडवांटेज डिसएडवांटेज, पहला है कि स्टेरिलिटी मेंटेन्ड। देखिए जब इंजेक्शन हम बनाते हैं स्टेरिलिटी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज वहाँ पे कोई भी माइक्रो कंटामिनेंट, कोई भी माइक्रोब्स वगैरह नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे स्टेरिलिटी को आप इजीली मेंटेन कर सकते हैं। सुटेबल फॉर थर्मोसेंसिटिव मटेरियल, जो ज़्यादा हीट पे ख़राब हो जाता है उनके लिए सुटेबल होता है। और नो माइग्रेशन, देखिए अगर हम क्या वहाँ पे बॉईल वगैरह करते थे, है ना, इवेपोरेट करते थे मतलब हाई टेम्परेचर पे, तो वहाँ पे थोड़ा माइग्रेशन थोड़ी कमी आ जाती थी हमारे मटेरियल में, और यहाँ पे ये ऐसा सीन नहीं होता है। लास्ट में है ये थोड़ा हाई कॉस्टली होता है, बिकॉज देखिए ये थोड़ा लंबा प्रोसेसिंग इसमें होगा, रेफ्रिजरेटर है, drying चैम्बर और कई वैक्यूम पंप वगैरह है, तो थोड़ा हाई कॉस्टली होता है। टाइम कंज्यूमिंग है, पहले आप इसको ठंडा करोगे, फिर सब्लिमेट करोगे, वैक्यूम पंप वगैरह ये सारी चीज़ें, तो थोड़ा टाइम भी लगाएगा। एंड थर्ड है ऑक्सीडेशन में ऑकर, कई बार कुछ हमारे कंपाउंड्स होते हैं वो ऑक्सीडाइज भी हो जाते हैं, जब एक साथ आप उसको टेम्परे वैक्यूम गिरा करके उसको अगर आप टेम्परेचर प्रोवाइड करोगे तो वो ऑक्सीडाइज भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा कवर हुआ क्या, drying. यहाँ पे जो सारा जो पोर्शन है drying वाले कवर हो चुका है Freeze dryer तक। नेक्स्ट में हम मिक्सिंग को देखेंगे, उसके पहले ऑब्जेक्टिव, एप्लीकेशन एंड फैक्टर कौन कौन से अफेक्ट करते हैं।